Hello IGNOU students, welcome back to our channel. आज का ये हमारा वीडियो इग्नू से एमकॉम कोर्स कर रहे स्टूडेंट्स के लिए होगा, चाहे आपका ओल्ड कोर्स यानी कि ईयरली कोर्स हो या फिर आप सेमेस्टर बेस्ड स्टूडेंट हो, दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो यूज़फुल होगा। आज के इस वीडियो में हम MCO 005 का सैम्पल क्वेश्चन आंसर पीडीएफ देखेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। यहाँ पे हम आपको बता दें, three set solve paper provide करवाया जाएगा। ये सॉल्व पेपर आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, खास तौर से उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास कोई भी स्टडी मटेरियल अवेलेबल ना हो और लास्ट टाइम स्टडी करके वो पासिंग मार्क्स लाना चाहते हो, तो वो स्टूडेंट्स इस वीडियो को ज़रूर देखें। आपको बता दें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट दे दी गई है, जहां से आप एमसीओ 1 से 7 तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही सैम्पल क्वेश्चन आंसर पीडीएफ को देख पाएंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे कुछ इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि वित्तीय विवरण क्या है, ये विवरण निर्णय लेने में कहाँ तक लाभकारी है। तो वित्तीय विवरण के बारे में आपको बताना है और इनके क्या उद्देश्य हैं, क्या प्रकृति है और निर्णय लेने में किस प्रकार से ये यूज़फुल होते हैं, इसको आपको डिस्क्राइब करना है। अगर आप इस पीडीएफ को परचेज़ करना चाहें तो उसका ऑप्शन भी अवेलेबल है यहाँ स्क्रीन पे, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, तो व्हाट्सअप पे आप मैसेज कर सकते हैं। यहाँ आपसे कुछ शॉर्ट नोट क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, जो कि अंतरिम लाभ के बारे में और लाभ का नियोजक के बारे में हो सकता है। ठीक है, तो अंतरिम लाभ क्या है, ठीक है, लाभ नियोजक क्या है, इसके बारे में पूछा जा सकता है। तो इन क्वेश्चंस को भी आप ध्यानपूर्वक देख सकते हैं। क्वेश्चन सेकंड हो सकता है, शून्य आधार बजटिंग से क्या अभिप्राय है, या यह परंपरागत बजटिंग से कैसे भिन्न है। तो यहाँ दो प्रकार की बजटिंग की बात की जा रही है बजट की। एक जो है वो शून्य आधार बजट है और दूसरा परंपरागत बजट है। तो सबसे पहले तो आप डिस्क्राइब करेंगे कि शून्य आधार बजट क्या होता है और ये परंपरागत बजटिंग जो है उस प्रक्रिया से किस प्रकार से भिन्न है। तो दोनों में अंतर बताना है। तो यहाँ टेबल के माध्यम से आप देख सकते हैं शून्य आधार और परंपरागत बजटिंग के बारे में। तो बजटिंग के बारे में आप और भी डिस्क्राइब से लिख सकते हैं, जो कि एक और इसका क्वेश्चन हो सकता है, बजटिंग पद्धति की स्थापना के मूल तत्वों का विवेचन कीजिए। तो इसको भी देख लीजिए, बजटिंग जो पद्धति है उसके मूल तत्व क्या है, इसके बारे में आपको यहाँ बताना होगा। एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, कार्य क्रियाकलाप आधारित लागत लेखांकन। तो कार्य क्रियाकलाप आधारित जो लागत लेखांकन होता है इसको आपको डिस्क्राइब करना होगा। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट था, ये थ्री का पार्ट बी था और थ्री का पार्ट ए हो सकता हो सकता है सामरिक लागत प्रबंधक। तो सामरिक लागत प्रबंधन क्या होता है इसके बारे में भी आप अच्छे से इसे देख सकते हैं। इसका पार्ट सी हो सकता है लाभ परिमाण अनुपात। तो लाभ परिमाण अनुपात क्या होता है इसको भी आप डिस्क्राइब करेंगे, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एक और सब हेडिंग हो सकता है इसका सब क्वेश्चन, अवशोषण लागत निर्धारण। तो अवशोषण लागत निर्धारण क्या होता है, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। निष्पादन बजट के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इसे भी आप देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन हो सकता है, जो कि आपको ऋण पत्रों और ब्याज के बारे में एक डाटा दिया जाएगा और उससे आपको ब्याज संरक्षण अनुपात ज्ञात करना होगा, तो इसे भी आप देख लीजिए। नंबर्स चेंज हो सकते हैं, एग्जाम में हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन का फॉर्मेट बिल्कुल इसी प्रकार का हो सकता है। क्वेश्चन नंबर फाइव भी आपका न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, जहां पे आपको कुछ सिचुएशन दी गई होगी और उसी के अकॉर्डिंग आपको अपने आंसर्स को डिस्क्राइब करना होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स से फिर से आपका थ्योरिकल पार्ट आ जाता है, जिसमें आपको सीमांत लागन लेखांकन के प्रबंधकीय उपयोग की विवेचना कीजिए। सीमांत लागन के बारे में आपसे पूछा गया है, तो इसे आप देख लें। अगला क्वेश्चन जो होगा आपका वो भी देख लेते हैं, जो आपसे पूछ सकता है अर्ध प्रवर्ती लागतों तथा मिश्रित लागतों को स्थिर एवं परिवर्तित भागों में कैसे बांटा जा सकता है। देखिए, इस वीडियो में हम आपके लिए केवल एक सेट ही विद सॉल्यूशन स्क्रॉल करेंगे, क्योंकि अगर तीनों ही सेट को स्क्रॉल किया जाता है तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर सेवन आप देख सकते हैं, हस्तांतरण कीमत निर्धारण से क्या अभिप्राय है, हस्तांतरण कीमत निर्धारण की विधियों की व्याख्या कीजिए। तो ये क्या होता है इसके बारे में भी आप अच्छे से देखकर लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन हो सकता है, करोड़ प्रवाह विश्लेषण प्रबंधकीय निर्णयों में कैसे सहायक सहायता करता है। रोकड़ प्रवाह, ठीक है, रोकड़ प्रवाह के बारे में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, लागत लेखाकार द्वारा उपलब्ध कराई गई लागत सूचनाएं इस प्रकार है। सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन है, आपको यहाँ कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, तो इसको भी आप ध्यानपूर्वक जरूर देख लें। इस वीडियो में इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।